आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question says that if 2z plus 8 by 3 equal 1 by 4z plus 5, then z is equal to question mark. Option 1 3, option 2 4, option 3 3 by 4 and option 4 is 4 by 3. इस क्वेश्चन में इक्वेशन गिवन है which includes z as a variable. हमने z की वैल्यू फाइंड करनी है। हमारे पास नीचे ऑप्शंस गिवन है तो हम, हमने उसमें से चेक करना है कि z की वैल्यू कौन सी आ रही है। तो यहाँ पे हम पहले इक्वेशन लिख लेते हैं 2z plus eight by three equal one by four z plus five. Z वाली टर्म्स हम एक तरफ कर लेते हैं और बाकी एक तरफ। तो यहाँ पे टू जेड, यहाँ पे वन बाई फोर जेड है, ये पॉजिटिव है, लेफ्ट पे आएगा तो इसका negative sign one by four z is equal five. यहाँ पे एट बाई थ्री पॉजिटिव है, राइट पे आएगा तो माइनस एट बाई थ्री। यहाँ पे देखिए टू जेड के नीचे मैं वन ले लेती हूँ, इससे फाइव के नीचे भी वन ले लेती हूँ, इससे मैं एलसीएम लेना इजी हो जाएगा। फोर और वन से वन का एलसीएम लिया तो फोर, और फोर को डिनोमिनेटर से डिवाइड किया और ऊपर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है तो फोर जो आया, फोर को वन से डिवाइड किया फोर, ऊपर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया एट जेड माइनस फोर को फोर से डिवाइड किया वन, ऊपर वाले से मल्टीप्लाई किया वन जेड से मल्टीप्लाई किया तो z is equal to यहाँ पे थ्री और वन का एलसीएम क्या आ जाएगा थ्री, थ्री को डिनोमिनेटर से डिवाइड किया तो थ्री, ऊपर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया फिफ्टीन माइनस थ्री को थ्री से डिवाइड किया वन, ऊपर वाले से मल्टीप्लाई किया एट, तो एट जेड में से z निकाला seven z by four is equal to fifteen minus eight give seven by three. यहाँ पे देखिए सेवन जेड बाई फोर है तो फोर नीचे डिवाइड में है, राइट पे जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा सेवन बाई थ्री से, तो सेवन जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास seven by three multiply by four. तो यहाँ पे देखिए सेवन जेड है, सेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है लेफ्ट में, राइट पे जाएगा तो नीचे चला जाएगा डिवाइड, तो यहाँ पे z की वैल्यू कितनी आ जाएगी seven by three multiply by four by seven. यहाँ पे सेवन और सेवन कट गए तो हमारे पास कितना आगे वैल्यू z की four by three. It means हमारी ऑप्शन कौन सी करेक्ट है, option four is correct. So z is equal to four by three, it means our option four is correct.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।